Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग एक म्यूचुअल फंड का रिव्यू करने वाले हैं जो कि ग्लोबल म्यूचुअल फंड है और एक तरह से एनएफओ है। मतलब जब अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है तो इसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्योंकि आपको आपको जो भी एनएवी मिलेगी वो काफी कम मिलेगी। सो गाइस इस म्यूचुअल फंड का नाम है HDFC develop world index FOF direct growth. जी हाँ, तो एफओएफ फंड जो बेसिकली वो फंड होते हैं जो दूसरों के फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। मोस्टली ये इंडेक्स फंड टाइप भी होते हैं। मतलब यहाँ पे आपको जो है वर्ल्ड के जितने भी इंडेक्सेस हैं उन सभी का यहाँ पे आपको एक्सपोजर मिल जाता है। लॉन्च डेट की बात करूंगा, सत्रह तारीख से यहाँ पे लॉन्च हो चुका है, तो अभी आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। एंड डेट बात करूं तो एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे इसकी मतलब एंडिंग हो जाएगी और उसके बाद में ये ओपन एंडेड हो जाएगा। तो गाइस सबसे पहले हम लोग एएमसी की बात कर लेते हैं। आप सभी को पता होगा कि एचडीएफसी जो म्यूचुअल फंड है वो अपने आप में सबसे बड़ी यहाँ पे एएमसी मानी जाती है इंडिया के अंदर। तो गाइस अब बात करते हैं कि ऐसी क्या खास बात है इस वाले ग्लोबल म्यूचुअल फंड के अंदर। तो गाइस सबसे अच्छी बात यह है इसके अंदर आपको तेईस कंट्री का एक साथ यहाँ पे एक्सपोजर मिलता है। जैसे हमारे इंडिया के अंदर निफ्टी और सेंसेक्स चलता है, वैसे ही यहाँ पे एचडीएफसी का ये जो ग्लोबल फंड है यहाँ पे जो तेईस डेवलप्ड कंट्रीज है उन सभी का जो इंडेक्स फंड होगा उन सभी के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा। सो गाइस अगर मैं यहाँ पे डेवलप मार्केट इंडेक्स की बात करूं तो डेवलप मार्केट इंडेक्स में अमेरिका में कनाडा, यूएस आ जाता है, यूरोप मिडिल ईस्ट में Austria, Belgium, Finland, France, Germany, Ireland, Israel, फिर यूके हो गया, फिर पैसिफिक में ऑस्ट्रेलिया, हांगकांग, जापान, ये सारी जगह यहाँ पे आ जाती है। तो same kind of the thing यहाँ पे एचडीएफसी के बाद जो ग्लोबल फंड है कनाडा, यूएसए, यूरोप, जापान और पैसिफिक के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट करता है। तो गाइस अगर इसके अंदर हम लोग कंपनी की बात करें तो यहाँ पे सत्रह परसेंट यहाँ पे यूएस की मोस्टली यहाँ पे सारी कंपनीज आती है, जिसमें आपकी Apple, Microsoft, Amazon, Facebook, Alphabet, मतलब ये सारी चीजें आ जाती है। यूरोप की बात करूँ तो वहां पे नेस्ले हो गया, फिर एलवीएमएच जो लग्जरी ब्रांड चलाता है वो कंपनीज हो गई। जापान की बात करूँ तो टोयोटा हो गया, सोनी ग्रुप हो गया, सॉफ्ट बैंक हो गया। फिर यहाँ पे पैसिफिक एक्स जापान की बात करूँ वहां पे हांगकांग का हो गया, ऑस्ट्रेलियन बैंक हो गए। कनाडा की बात करूँ तो शॉपिफाई हो गया, रॉयल बैंक ऑफ कनाडा हो गया। तो गाइस यहाँ पे आपको जितनी भी कंट्रीज है जो मैंने आपको तेईस कंट्री बताई उन सभी का जो इंडेक्स फंड है उसके साथ में यहाँ पे कोरिलेशन होगा। तो गाइस अब बात करते हैं कि आपको इस फंड के अंदर इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए। एक तो ये चीज कि यहाँ पे जो कोरिलेशन है, मतलब जो हमारे इंडिया का मार्केट है उससे यहाँ पे जो रिस्क है बेसिकली आपका मैनेज हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं होता कि लेट सपोज अगर आज इंडिया का मार्केट अगर क्रैश हुआ है तो जरूरी ये नहीं है बाकी जो तेईस कंट्री है उनका भी मार्केट यहाँ पे क्रैश हो। प्लस साथ में आपको गाइस जो है यहाँ पे ग्लोबल ग्रोथ मिल जाती है। प्लस जो जीडीपी होती है, जैसे आप सभी को पता होगा कि जितनी भी कंट्री के जो इंडेक्स होते हैं मतलब बेसिकली उनका सीधा का सीधा जो रिलेशन है वो जीडीपी के साथ में होता है। तो आपको जो ग्लोबल जीडीपी है उसका भी यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है। इसके साथ में गाइस आपको एक और बेनिफिट मिलता है कि आपका जो रुपी करेंसी का मतलब डॉलर के अगेंस्ट में जो बेसिकली डेप्रिसिएशन होता है उसका भी आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि हमारे जो रुपी की प्राइस है वो यहाँ पे गिरती जा रही है। गाइस अब बात कर लेते हैं कि कितना आपको इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आप गाइस पांच हजार रुपए से यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं एनएफओ के दौरान। उसके बाद में आप यहाँ पे जो एसआईपी वगैरह भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर गाइस मैं एग्जिट लोड की बात करूँ तो इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज है, यहाँ पे जो एग्जिट लोड है आपका एक परसेंट लगेगा अगर आप तीस दिन के अंदर रिडीम करेंगे तो। जी हाँ, इसका मतलब क्या है, अगर तीस दिनों के बाद आप जब भी रिडीम करेंगे यहाँ पे आपका कोई भी एग्जिट लोड नहीं लगने वाला है। बस गाइस अगर आप यहाँ पे वर्ल्ड इंडेक्स की जीडीपी ग्रोथ भी देखेंगे तो आप देख सकते हैं उन्नीस सौ अस्सी से यहाँ पे ये हमेशा ही बढ़ती जा रही है। तो ऑब्वियसली ये सारी कंट्री के यहाँ पे इंडेक्स भी बढ़ने वाले हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.